दोस्तों मान लीजिए कि आपने स्लीपर की क्लास में एक वेटिंग वाला टिकट या फिर एक Confirm Ticket Book किया, अगर आपको उसी टिकट के बदले थर्ड एसी या फिर सेकेंड एसी में एक कंफर्म सीट प्रोवाइड करा दी जाए तो ये आपके लिए कैसा रहेगा? या फिर अगर आपने कोई भी एक थर्ड एसी में कंफर्म या फिर वेटिंग टिकट बुक किया, अगर आपको फर्स्ट एसी में एक बिल्कुल कंफर्म सीट दे दी जाए बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज के, तो ये आपके लिए कैसा रहेगा? तो दोस्तों जी हाँ, ये सारी चीजें बिल्कुल पॉसिबल है, हंड्रेड परसेंट पॉसिबल। मैं कोई भी आपको जादू यहाँ पे नहीं दिखा रहा हूं। Railway एक आपको सुविधा देता है auto upgradation की। आखिर ये auto upgradation क्या है, काम कैसे करता है, आपको इसको इनेबल कैसे करना है, सारा कुछ मैं आपको आज की इस वीडियो में पूरा डिटेल में बताने वाला हूं। साथ के साथ आपको इस वीडियो को स्किप करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। वीडियो यहीं से स्टार्ट होने वाला, तो आइए चलिए शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों auto upgradation काम ये करता है कि जब भी कोई भी पैसेंजर एक टिकट को अपनी बुक करता है तो उसको वहां पे प्रीफरेंस के रूप में पूछा जाता है Railway की तरफ से कि क्या आप auto upgradation होना चाहते हैं, यानी कि एक नेक्स्ट हायर क्लास में जाना चाहते हैं। इसके लिए आपको कोई भी अलग से एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। तो अगर यूजर उस पर क्लिक कर देता है तो चार्ट प्रिपरेशन के टाइम अगर हायर क्लास में जगह रहती है और अगर आपकी सेम क्लास में बहुत ज्यादा वेटिंग वाली भीड़ रहती है तो आपको उसमें से उठा के एक हायर क्लास पे अपग्रेड कर दिया जाता है और आपसे वहां पे कोई भी अलग से एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लिया जाता है। अब यहाँ पे दो लोगों का बेनिफिट होता है। अगर आपकी टिकट वेटिंग में है तो इस ऑप्शन को तो आप जरूर से ले लीजिए, क्योंकि अगर आपकी टिकट वेटिंग में है, सेम क्लास में आप सीट खोज रहे हैं, अगर नहीं मिल पाई तो अगर आपको लिए ही इस ऑप्शन को तो नेक्स्ट क्लास में आपको अपग्रेड कर दिया जाएगा। अगर आपका टिकट कंफर्म है, अगर आपको एक हायर क्लास मिल जाएगी तो वहां पे आपको मजा आ ही जाएगा, आपको अलग से तो कोई पैसा लगेगा नहीं। एक चीज यहाँ पे बहुत माइन्यूट है, इसको बिल्कुल ध्यान से समझ लीजिएगा। अगर आप अपनी टिकट को एक ग्रुप में करा रहे हैं बुक, यानी कि फैमिली वाली आपकी बुकिंग है, तो वहां पे आपको इस auto upgradation के ऑप्शन को नहीं लेना है, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो कुछ लोग हायर क्लास में चले जाएंगे, कुछ लोग नीचे वाली क्लास में रह जाएंगे, तो यहाँ पे आपको एक थोड़ा सा नुकसान हो जाएगा, सारे लोग इधर उधर वहां पे हो जाएंगे। अब मैं आपको बताता हूं कि आपको इस ऑप्शन को लेना कैसे है। तो लेने का प्रोसेस बिल्कुल आसान है। जैसे आप अपनी टिकट को बुक करते हैं, बुकिंग के टाइम में यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट ऐड कर दे रहा हूं, आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कंसीडर फॉर auto upgradation. आपको बस इस पे सिंपल सा एक बार टिक मार्क लगा देना है, आपका काम यहाँ पे हो गया। और एक चीज समझ लीजिएगा, ये कंफर्म और वेटिंग दोनों ही पैसेंजर के लिए बिल्कुल इक्वली काम करती है और कभी भी आपको auto upgradation नीचे की क्लास में नहीं ले गया जाता है। जैसे मान लीजिए कि आपने सेकंड एसी का टिकट बुक कराया, तो अगर आपने auto upgradation को लिया है तो सिर्फ और सिर्फ आपको फर्स्ट एसी में ही भेजा जाएगा, अगर भेजना होगा तो कभी भी आपको थर्ड एसी या फिर स्लीपर नहीं मिलेगा। तो इस चीज से आप बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा। अगर आपने इस ऑप्शन पे क्लिक किया है तो आपका सिर्फ और सिर्फ फायदा ही है। तो अगर आपका टिकट वेटिंग में है तो मैं तो यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आप सिंगल जर्नी कर रहे हैं तो इस ऑप्शन को जरूर से ले लीजिए, क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका फायदा ही है। अगर आपके माइंड में अभी कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप बिल्कुल मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। Take care and happy journey.